Fact number one, Pirates of Caribbean actor Johnny Depp से मानहानि का केस हारने के बाद एक्ट्रेस एम्बर हर्ड ने फिर से एक और बवाल खड़ा कर दिया है। लेकिन इस बार ये बवाल जॉनी डेप की वजह से नहीं है, बल्कि Elon Musk की चिड़िया की वजह से है। जी हां गाइस, जैसे Elon Musk Twitter के मालिक बने वैसे ही एम्बर हर्ड ने अपना Twitter अकाउंट ही डिलीट कर दिया, जिससे लोग अब ये कयास लगा रहे हैं कि उन्होंने ऐसा इसलिए किया क्योंकि ट्विटर के मालिक अब उनके एक्स बॉयफ्रेंड Elon Musk हैं। और उनके एक फैन ने तो चुटकी लेकर यह तक कह दिया कि जॉनी डेप से केस हारने के बाद उनके पास अब इतने भी पैसे नहीं बचे हैं कि वो Elon Musk से अपने अकाउंट के लिए ब्लू टिक खरीद सके। Fact number two, guys, Baahubali जैसी ब्लॉकबस्टर मूवी जिसने साउथ इंडियन इंडस्ट्री की काया पलट करके रख दी थी, आप लोग ये जानकर हैरान रह जाओगे कि ऐसी मूवी को बॉलीवुड के दो बड़े एक्टर्स ने रिजेक्ट कर दिया था। पहला जॉन इब्राहिम। जॉन इब्राहिम को लोग ज्यादातर उनके एक्शन के लिए पसंद करते हैं और इसलिए जॉन इब्राहिम को बाहुबली का रोल ऑफर किया गया था। यही नहीं, एस एस राजामौली ने उन्हें फिल्म की स्क्रिप्ट भी भेजी थी, लेकिन जॉन इब्राहिम की तरफ से कुछ रिस्पॉन्स ना आने के कारण उन्हें यह रोल नहीं मिल पाया। दूसरा ऋतिक रोशन। इस मूवी के लिए ऋतिक रोशन को भी अप्रोच किया गया था, लेकिन राजामौली जो कि फिल्म के डायरेक्टर हैं, वो कभी भी फिल्म की कहानी पूरी नहीं सुनाते हैं जब तक कि मूवी का एक्टर उस फिल्म के लिए राजी ना हो जाए। इसलिए राजामौली ने ऋतिक रोशन को फिल्म की पूरी कहानी नहीं सुनाई और इसी कारण ऋतिक रोशन ने फिल्म को रिजेक्ट कर दिया।